गुप्त धन किसे कहा गया है? आइए जानते हैं चाणक्य की इस नीति से। कामधेनु गुणा विद्या ह्यकाले फलदायिनी, प्रवासे मातृसदृशी विद्या गुप्तं धनं स्मृतम। अर्थात विद्या कामधेनु के समान गुण संपन्न है। विदेश में विद्या माता के समान हित और रक्षा करने वाली है, इसलिए विद्या को गुप्त धन कहा गया है। अतः प्रस्तुत श्लोक में आचार्य चाणक्य ने विद्या की महत्ता पर प्रकाश डाला है। कुछ लोग कहते हैं कि अधिक पढ़ लिख कर क्या करना है, विशेष तौर पर यह उन लोगों को चेताने के लिए है। आचार्य कहते हैं कि विद्या कामधेनु के समान गुण धर्म वाली है। कामधेनु नाम के संदर्भ में कहा गया है कि वह व्यक्ति की सभी इच्छाएँ तत्काल पूर्ण कर देती है। इसी प्रकार विद्या का गुण धर्म है। विद्यावान अपने विद्या बल से अपनी सभी इच्छाएँ पूर्ण कर लेता है। संकट काल में विद्या व्यक्ति को विशेष बल प्रदान करती है। विद्यावान संकट काल में धैर्य नहीं खोता। सूझबूझ और समझदारी से वह ऐसे कार्य करता है कि संकट का समय शीघ्र ही कट जाता है। विदेशों में विद्या माँ समान व्यक्ति का पालन करती है। विद्या बल से विद्वान व्यक्ति परदेश या विदेश में गैरों को भी अपना बना लेता है। इसीलिए आचार्य कहते हैं कि विद्या गुप्त धन है। विद्या के विषय में विभिन्न शास्त्रों में कहा गया है कि इस धन को न कोई चुरा सकता है, न छीन सकता है। अतः व्यक्ति को अपने जीवन में पढ़ाई लिखाई को विशेष महत्व देना चाहिए। सज्जनों, यदि आपको चाणक्य की इस नीति से थोड़ी सी भी सीख मिली हो तो ऐसे ही और भी चाणक्य नीति सुनने के लिए कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब और इस नीति को लाइक, शेयर और कमेंट करने की कृपा करें। धन्यवाद।